नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सुरजीत श्यामल और आप देख रहे हैं worker voice dot in. दोस्तों, आज मैं आपको उड़ीसा का न्यूनतम वेतन बताने जा रहा हूं कि एक अक्टूबर दो हज़ार उन्नीस से उड़ीसा में अगर आप काम करते हैं किसी वर्कर, कर्मचारी, कामगार के रूप में, तो आपका जो महंगाई भत्ते का नोटिफिकेशन निकलता है उसके दर से आपका न्यूनतम वेतन कितना होगा, यानी कि कम से कम आपको कितना मिलना चाहिए। और इसके साथ ही जो नोटिफिकेशन लेबर विभाग उड़ीसा के द्वारा निकाला गया उसका कॉपी भी मैं दूंगा ताकि आप अपने विभाग से उसको मांग कर सकें। और यही नहीं बल्कि अगर आप उड़ीसा में किसी central government के अंदर, किसी विभाग में, किसी मिनिस्ट्री के अंदर, जैसे कि रेलवे हो गया, पोस्ट ऑफिस हो गया, और भी central government के अंदर बहुत सारे विभाग हैं जिसमें अगर आप काम करते हैं तो उसके लिए आपका जो न्यूनतम वेतन होगा वो अलग होगा। तो मैं उसके बारे में भी जानकारी दूंगा। लेकिन पहले आपको जो उड़ीसा के अंदर अगर आप प्राइवेट कर्मचारी हैं या फिर किसी सरकारी जो कि उड़ीसा सरकार के अंदर है उस विभाग में काम करते हैं और कॉन्ट्रैक्ट पे काम करते हैं तो आपको कम से कम कितना मिलना चाहिए, उसके लिए जो नोटिफिकेशन निकाला है उसकी हम जानकारी ले लेते हैं कि आपको एक अक्टूबर दो हज़ार उन्नीस से कम से कम कितना मिलना चाहिए। तो आइए मैं आपको इसके लिए लैपटॉप पे के स्क्रीन पे ले चलता हूं और वहां पे वो नोटिफिकेशन भी दिखाऊंगा। और ये जो नोटिफिकेशन है वो नवासी नियोजित इकाइयों में अप्लीकेबल होगा। तो आइए हम चल के देखते हैं। दोस्तों, जैसा कि मैंने बताया था, ये जो नोटिफिकेशन है labour commissioner उड़ीसा के द्वारा सात ग्यारह दो हज़ार उन्नीस को जारी किया गया है और ये जो है एक दस दो हज़ार उन्नीस से यहाँ पे आप देख सकते हैं। इसके अलावा इसमें यहाँ पे इन्होंने चार कैटेगरी बनाया है, अनस्किल्ड, सेमी स्किल्ड, स्किल्ड और हाईली स्किल्ड का। अगर इसमें आप देखेंगे तो पिछले साल से लेकर के अभी तक का इन्होंने चार्ट बना करके दिया है, लेकिन जो करंट जो है ये वाला है, तो इसको मैंने एक्सेल पे लिया है क्योंकि यहाँ पे केवल इन्होंने डेली का दे रखा है और मैं चाहता हूँ कि आपको इसके बारे में मंथली भी क्या रेट होता है उसको भी जानें। तो मंथली के लिए एक्ट के हिसाब से छब्बीस डेज़ पर डे में छब्बीस से गुना करना होता है, वही मैंने यहाँ पे किया है और कुछ खास नहीं किया है। और आपके लिए, आपकी जानकारी के लिए बता दूँ, अनस्किल्ड का एक दिन का दो सौ अंठानवे रुपया और मंथली जो होगा सात हज़ार सात सौ अड़तालीस रुपया। और हमेशा याद रख लिए ये आठ घंटे के ड्यूटी के लिए है। उसके बाद सेमी स्किल का तीन सौ अड़तीस रुपया एक दिन का और मंथली जो होगा आठ हज़ार सात सौ अट्ठासी रुपया। इसके बाद स्किल कैटेगरी में है या फिर क्लर्कियल जॉब करते हैं आप तो तीन सौ अट्ठासी रुपया तीस पैसा एक दिन का और मंथली जो होगा दस हज़ार पंचानवे रुपया अस्सी पैसा। अंत में आप हाईली स्किल का देखेंगे तो चार सौ अड़तालीस रुपया पर डे का होगा और मंथली होगा ग्यारह हज़ार छः सौ अड़तालीस रुपया। इस तरह से अलग अलग कैटेगरी का उड़ीसा के अंदर अगर आप काम करते हैं उड़ीसा राज्य में तो न्यूनतम वेतन रिवाइज़ किया गया है। और ये जो नोटिफिकेशन का कॉपी हमारे ब्लॉग पे आपको मिल जाएगा। दोस्तों दोस्तों ये तो हो गया उड़ीसा के अंदर आप काम करते हैं, यानी कि स्टेट गवर्नमेंट के अंदर जैसे प्राइवेट फैक्ट्री आदि में काम करते हैं या फिर उनके सरकारी किसी विभाग में काम करते हैं कॉन्ट्रैक्ट के रूप में, तो ये आपको मिलेगा। लेकिन अगर उड़ीसा के अंदर ही central government का कोई विभाग है, जैसे कि रेलवे हो गया, जैसे रेलवे स्टेशन हो गया, पोस्ट ऑफिस हो गया और और भी बहुत सारे विभाग होते हैं जो कि central government के अंदर आते हैं, तो आपको कम से कम कितना न्यूनतम वेतन मिलना चाहिए, जैसा कि मैंने बताया था, इसके लिए एक अलग नोटिफिकेशन निकलता है जिसको समझने की ज़रूरत है सेंट्रल स्फेयर का। और ये जो सेंट्रल स्फेयर का जो नोटिफिकेशन निकाला जाता है वो एक अक्टूबर का पहले निकल चुका है और इसके अनुसार पूरे देश का जो अलग अलग शहर है उसको तीन कैटेगरी में बांटा हुआ है, ए बी सी। और आपको उसमें ये देखना होगा कि आप जिस भी शहर में काम करते हैं तो वो ए में आता है, बी में आता है, सी में आता है, क्योंकि इसमें जो सबसे कम है वो कम से कम नौ हज़ार के आसपास है। और अगर आप इसको देखना चाहते हैं तो यहाँ पे आई बटन पे क्लिक करके आप देख सकते हैं। और ये जो नोटिफिकेशन है चीफ labour commissioner सेंट्रल के द्वारा निकाला जाता है। इसके साथ ही उस वीडियो का लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा और उसका नोटिफिकेशन उस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। अब आपका तीसरा सवाल ये आता है कि हमें इस दर से कम मिल रहा है तो इसके लिए हम क्या करेंगे। तो इसके लिए आपको labour commissioner ऑफिस में लिखित शिकायत करना होगा। अगर आप प्राइवेट कर्मचारी हैं उड़ीसा के अंदर या फिर उड़ीसा सरकार के अंदर किसी विभाग में कॉन्ट्रैक्ट पे काम करते हैं तो आपको स्टेट labour commissioner ऑफिस में करना होगा। और अगर आप central government के किसी विभाग में जो कि उड़ीसा राज्य के अंदर है उसमें काम करते हैं और वहां आपको उस दर से नहीं दिया जा रहा है तो उसके लिए रीजनल labour commissioner सेंट्रल जिस जहां पे आपको लिखित शिकायत करना होगा। और जो वीडियो मैंने आपको दिया उसमें सारी जानकारी आपको मिल जाएगी। अगर आपको तब भी जानकारी नहीं मिलती है तो आप नीचे कमेंट्स करके हमसे पूछ सकते हैं। अधिक जानकारी के लिए आप हमारे blog W W worker voice dot in पर विजिट कर सकते हैं, उसका भी लिंक नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। आपसे संबंधित हमने पीछे करीब तीन सौ वीडियो बना रखे हैं जो कि आपके इशू और अधिकार से रिलेटेड है। एक बार जाकर के उसको देखें और अपने साथियों तक उसको पहुंचाएं। दोस्तों, इसके साथ ही विदा लेता हूं, जल्द ही एक नई जानकारी के साथ मिलते हैं। धन्यवाद।